Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? IGNOU ने दिसंबर दो हज़ार बाईस टर्म Exam Result का आज एक और अपडेट पब्लिश कर दिया है और यह रिजल्ट का 11th Update पब्लिश किया गया, जिसमें बहुत कम या कहें गिनती में स्टूडेंट के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं। इससे पहले दिसंबर दो हज़ार बाईस टर्म Exam Result का टेंथ अपडेट सत्रह जनवरी तक पब्लिश कर दिया गया था और अभी आप लोग उन्नीस जनवरी तक स्टेटस देख पा रहे होंगे, यानी कि दो दिन का रिजल्ट अपडेट किया गया है। हालांकि बहुत कम स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया एंड जब भी एक दिन या दो दिन का रिजल्ट अपडेट किया जाता है तो आप लोग यही देखोगे नॉर्मली कि पिछले अपडेट में जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट वेबसाइट पे अपडेट नहीं किया जाता है उनका ही अपडेट होता है और कुछ कुछ स्टूडेंट का न्यू अपडेट होता है। फिर भी आप लोग अपना अपना रिजल्ट चेक कर लो, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पे रिजल्ट शो करके दिखा दे रहा हूं। यहाँ पे देख लो, ये स्टूडेंट का B E G E one zero six का अपडेट हुआ है, हंड्रेड में फोर्टी नाइन मार्क्स आए हैं, date of updation website अठारह जनवरी शो करा है। उसके साथ साथ में ये स्टूडेंट का D E C E zero one का अपडेट हुआ है, हंड्रेड में फिफ्टी टू मार्क्स आए हैं, date of updation on website सत्रह जनवरी शो करा है, लेकिन ये आज अपडेट हुआ है। तो ऐसे बहुत सारे रिजल्ट हैं जो आज वेबसाइट पे अपडेट हुए हैं, लेकिन date of date of updation on website पिछले अपडेट का शो करा। तेरह जनवरी वाला तो पिछले अपडेट में भी शो करा था, अभी के भी अपडेट में शो कर रहा है एंड नेक्स्ट अपडेट में भी शो करेगा आई गेस, क्योंकि तेरह जनवरी को सबसे ज्यादा रिजल्ट अपडेट किए गए थे। एंड आज ये स्टूडेंट का मैंने चेक किया and look at the number, hundred में 83 मार्क्स आए हैं, which is quite rare in IGNOU कि uh, इस तरीका का मार्क्स आए, वो भी आर्ट्स के पेपर में। नॉर्मली इतने मार्क्स नहीं आते हैं, uh, बहुत कम ही स्टूडेंट का आप लोग देख पाओगे कि इस तरीका का मार्क्स आता है, लेकिन ये स्टूडेंट का हंड्रेड में 83 मार्क्स आए हैं। Date of updation on website भले तेरह जनवरी शो करा, लेकिन ये आज वेबसाइट पे पब्लिश किया गया। उसके साथ साथ में ये स्टूडेंट का भी काफी अच्छा मार्क्स आया है, B S D C one three four, B H I C one three three का एक में सेवेंटी सेवन, एक में सिक्सटी वन मार्क्स आए हैं, दोनों का date of updation on website तेरह जनवरी शो करा, लेकिन आज अपडेट हुआ है। ये भी स्टूडेंट का B H I C one three three का अपडेट हुआ है, तेरह जनवरी शो करा, लेकिन ये भी आज अपडेट हुआ है। ये स्टूडेंट का बी सी ए का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, M C S zero one, hundred में सेवेंटी सेवन मार्क्स आए, विच इज ग्रेट, क्योंकि बी सी ए में उतने मार्क्स आते नहीं है। हालांकि इनका date of updation on website पांच जनवरी शो करा, लेकिन ये आज वेबसाइट पे अपडेट हुआ है। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जितने भी स्टूडेंट के आई मीन पिछले अपडेट में डिक्लेयर नहीं हो रहा है या वेबसाइट पे uh, किसी भी कारणवश अब बैकएंड में क्या चला वो पता नहीं है, लेकिन uh, पहले के भी रिजल्ट अभी लेट से अपडेट हो रहे हैं और जो न्यू अपडेट है उसमें पब्लिश किया जा रहा है। खैर जो भी हो, अभी के लिए फिलहाल आप लोग रिजल्ट चेक कर सकते हो और देखो रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है या नहीं किया गया है। और जो भी स्टूडेंट को Passing Marks को लेकर डाउट है तो उसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, उसे आपको Passing Marks को लेकर सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ रिजल्ट के रिगार्डिंग जितने भी डाउट हैं वो सबको लेकर अलग सा मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उन सब का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लेना। सो यही सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से दिसंबर दो हज़ार बाईस टर्म एग्जाम रिजल्ट का जो 11th Update आज पब्लिश किया गया है उसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, Instagram, Telegram, Twitter, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.